नमस्कार, मैं हूँ राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस प्रोग्राम में। और प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं mainpuri सीट से। mainpuri सीट पर जल्द ही उपचुनाव होने वाले हैं, लेकिन उपचुनाव से पहले भाजपा ने एक बड़ा कैंडिडेट खड़ा कर दिया। हालांकि उस नाम को अभी डिक्लेरेशन नहीं किया जा रहा है, लेकिन अंदर की खबर है कि शायद mainpuri सीट पर भाजपा ने जिसका डर था वही किया, अपर्णा यादव को उतार दिया है। भाजपा ने अगर अपर्णा को उतार दिया है और अभी हम यहाँ पर मौजूदा समय की स्थिति को देखें, akhilesh yadav ने कोई फैसला नहीं किया है, तो क्या चार कदम आगे निकल गई बीजेपी और अखिलेश सोचते रहेगा और mainpuri सीट भी इनके हाथ से निकलेगी? ये तमाम हमारे मुद्दे हैं। रामपुर का भी मुद्दा रहेगा जिसमें उपचुनाव में किसको खड़ा करना चाहिए akhilesh yadav को, इस पर भी बात करेंगे। ऋतिक मेरे साथ, मेरे सहयोगी इस वक्त मौजूद है। ऋतिक, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस प्रोग्राम में।
धन्यवाद सर आपका।
और ऋतिक, सबसे बड़ा सवाल, खबर ये सामने आई है कि रामपुर और mainpuri सीट, ये दोनों सीट समाजवादी पार्टी के लिए बहुत मायने रखती थी, लेकिन अभी के हालात को हम देख रहे हैं कि रामपुर सीट पर तो अभी बीजेपी ने दांव नहीं खेला, लेकिन mainpuri सीट पर खेल दिया। क्या लग रहा है वाकई अगर अपर्णा यादव को ही उतार दिया है और akhilesh yadav ने कोई फैसला नहीं किया तो नुकसान उनको होना हो रहा है, और अब किसको उतार देना जल्द से जल्द ठीक रहेगा?
देखिए, आप समझिए कि अपर्णा यादव को तो उतरना ही है। अभी आपने देखा होगा कि बीजेपी के अंदर कॉन्फिडेंस था, अब ओवर कॉन्फिडेंस है। जहां केशव प्रसाद मौर्य ये कह रहे थे कि अब की बार बीजेपी सरकार कहीं भी हो बीजेपी को ही जीतना है। आप ये समझिए कि अभी जो, अ, छह राज्यों के सात विधानसभा सीटों के जो उपचुनाव के रिजल्ट आए हैं उसमें कहीं ना कहीं बीजेपी ने अपना प्रचंड बहुमत के साथ परचम लहराया है। आप ये समझिए कि अब उनके पास ओवर कॉन्फिडेंस है। और आपने देखा होगा कि बीजेपी की एक रणनीति रही है कि बीजेपी यही चाहती है कि कहीं ना कहीं परिवार को परिवार से लड़ाया जाए, विपक्ष को कमजोर किया जाए, पार्टियों को कमजोर किया जाए, और वही देखने को मिल रहा है। आप ये समझिए कि उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद लगातार मुलायम सिंह यादव ने mainpuri सीट पर कब्जा रखा और mainpuri सीट को सुरक्षित रखा, लेकिन सपा पार्टी में ऐसा क्या हो गया मुलायम सिंह यादव के जाने के बाद कि चुप्पी नहीं तोड़ रहे akhilesh yadav. akhilesh yadav शांत नजर आ रहे हैं। आप सोचिए, तेज प्रताप सिंह यादव बड़ा नाम था, सिद्धरा बड़ा नाम है, इसके साथ धर्मेंद्र यादव बड़ा नाम है। शिवपाल चाचा की मैं यहाँ पर अब बात करना चाहूंगा। शिवपाल चाचा शोक कुल में सामने नजर आए, अ, मुलायम सिंह यादव के साथ मेदांता हॉस्पिटल में नजर आए, लेकिन ऐसा क्या हो गया कि आज वो प्रसपा की बातें करने लगे। यहाँ पर सपा को मजबूत होने की जरूरत है, नहीं तो बीजेपी जीतना पक्का है। बीजेपी ने इतिहास को ही खत्म किया है, बीजेपी ने अपना इतिहास खुद बनाया है। यहाँ पर आप ये समझ लीजिए, आपने जो अपर्णा यादव का नाम लिया है ये बहुत बड़ा नाम है और यहाँ पर ये बिल्कुल सही है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं यहाँ पर कि कहीं ना कहीं बीजेपी की तरफ से mainpuri सीट को लेकर जो टिकट मिलेगा वो अपर्णा यादव को मिलेगा। लेकिन यहां पर आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि akhilesh yadav अगर शांत रहे तो हंड्रेड वन परसेंट यहाँ ये सीट चली जाएगी। क्या एक और आपको देखना पड़ेगा कि ऐसी ऐसी सीटें इनके हाथ में चली गई हैं। आखिर आपने रामपुर की चर्चा की, रामपुर पर हम अगर आए तो रामपुर की सीट को आप देखिए, आजम खान जैसे नेता, आजम खान जैसे नेता जब चले जाते हैं, उनके जो पुत्र हैं अब्दुल्ला, अब्दुल्ला को लेकर खबरें आ रही थी, लेकिन अब्दुल्ला राजनीति में इतने मजबूत नहीं है। तो यहाँ पर यह देखना होगा कि रामपुर सीट को लेकर और mainpuri सीट को लेकर akhilesh yadav कब चुप्पी तोड़ेंगे, क्योंकि बीजेपी के पास तो कॉन्फिडेंस था, लेकिन अब ओवर कॉन्फिडेंस है, क्योंकि जो उपचुनाव हुए उसका रिजल्ट, उसका नतीजा बीजेपी के हाथों में रहा।
बिल्कुल, देखिए सीधे सीधे तौर पर अगर बात करें तो अभी के वक्त के हालात जो हैं, अभी की वक्त की जो स्थिति है वो सीधे तौर पर बता रही कि समाजवादी पार्टी को नुकसान है। मैं आपसे सवाल ऋतिक ये कर रहा हूं कि akhilesh yadav खुद उतरते हैं तो कितना फायदा हो रहा है, dimple को उतारते हैं तो कितना फायदा हो रहा है, और अखिलेश और dimple में से किसको उतरने से सबसे ज्यादा वोट उन्हें मिल जाएगा?
देखिए, जेठानी और देवरानी, इन दोनों की अगर लड़ाई करवाई जाए यहाँ पर तो ठीक रहेगा। देखिए, akhilesh yadav करहल की जनता और उनके पास दो तीन पद और भी हैं जिसको संभालने के लिए उनके पास चुनौतियां बहुत सारी हैं। करहल की जनता से उन्होंने वादा किया था और वादा को निभाने के लिए कहीं ना कहीं akhilesh yadav mainpuri सीट पर नहीं आएंगे। लेकिन dimple yadav का नाम अगर सामने करते हैं तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि dimple yadav राजनीति को समझती भी हैं और dimple yadav mulayam Singh Yadav के संरक्षक में का-, संरक्षण में काम भी किया है। तो कहीं ना कहीं जो छवि मुलायम सिंह यादव ने mainpuri सीट को लेकर बनाई थी, वो छवि कहीं ना कहीं आपको देखना पड़ेगा कि dimple उसको संभाल कर रख सकती हैं। यहाँ पर सवाल ये उठता है, देखिए ये बात तो तय है कि akhilesh yadav चुप्पी तोड़ देंगे और akhilesh yadav किसी का नाम सामने ले आएंगे, उसका जीतना तो तय है, लेकिन देर कर दी तो तय नहीं है। अगर अभी वो नाम जिक्र क-, किसी का भी कर देंगे तो जीत जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर मुलायम सिंह यादव की छवि के कारण, मुलायम सिंह यादव की जो एक जनता तय की उन्होंने वहां पर mainpuri सीट को लेकर, तो जनता ये देख रही है कि उम्मीदवार कौन है। जीतना तो सपा का तय है, लेकिन अगर देर कर दी तो बीजेपी यहां पर खेला कर जाएगी। तो कहीं ना कहीं dimple yadav का नाम आना चाहिए मेरे हिसाब से, तेज प्रताप सिंह यादव का नाम आना चाहिए, क्योंकि तेज प्रताप सिंह यादव mainpuri सीट से सांसद भी रहे हैं। तो mainpuri की जनता को कैसे संभालना है और कैसी राजनीति वहां की है वो समझते हैं अच्छी तरीके से। लेकिन akhilesh yadav यहाँ पर आएंगे तो कहीं ना कहीं करहल की जनता टूट जाएगी और akhilesh yadav यहाँ पर काम, अ, शायद इस तरीके से नहीं कर पाए जिस तरीके से dimple और तेज प्रताप कर सकते हैं।
ऋतिक, आजम खान का हम जिक्र कर लेते हैं, विधायकी खत्म हो गई है, तीन साल की सजा हो गई है हेट स्पीच के मामले में। रामपुर से क्या आजम खान के बेटे को अगर उपचुनाव में उतारते हैं akhilesh yadav तो फायदा मिलेगा? लग रहा है कि जो सपोर्ट और सब, समर्थन है मुसलमानों का या वोटर्स का वो उनकी तरफ आ जाएगा।
देखिए, अगर एम आई समीकरण की हम बात करें तो आजम खान के पास बहुत अच्छा समीकरण था। आप ये देखिए कि झटके पर झटके akhilesh yadav को यहाँ पर लग रहे हैं। अगर हम लोग, अ, मुस्लिम वोटर्स की बात कर रहे हैं या कैंडिडेट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर तीन झटके तो लग ही चुके हैं। आप देखिए, अ, इरफान, अ, इरफान, अ, उसका इमरान मसूद का झटका लगा, इरफान मलिक का झटका लगा, आजम खान का झटका लगा। ये तीन ऐसे नाम थे सपा के अंदर जो कहीं ना कहीं एम वाई समीकरण को मजबूत रखते थे। अब आजम खान की जो है विधायकी चली गई, तीन साल की सजा हो गई, नौ साल तक वो यहाँ पर, आ, चुनाव नहीं लड़ सकते। आप ये समझिए कि उनकी अभी एज पचहत्तर साल है। अगर यहाँ पर आप अब्दु-, अब्दुल्ला का जिक्र कर रहे हैं तो ये समझना होगा कि अब्दुल्ला का जो है अब्दुल्ला राजनीति को इतनी अच्छी तरीके से नहीं समझते हैं। यहाँ पर अगर अब्दुल्ला का नाम सामने आता है रामपुर सीट को लेकर, भले ही वो अपने पिता की छवि से जीत जाए, लेकिन राजनीति में जड़ें मजबूत नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पर शुद्रा का नाम सामने आ सकता है, एक महिला महिला कैंडिडेट होने के नाते नाते रामपुर की सीट को अच्छी खासी तरीके से वो समझती हैं राहुल।
हम्म देखिए सीधे सीधे तौर पर देखा जाए कि अभी के वक्त में जो हालात है, अभी के वक्त की जो स्थितियाँ हैं, कहीं ना कहीं साफ सीधे तौर पर ये वो ज़रूर बता रही हैं, वो सीधे तौर पर ये ज़रूर दिखा रही हैं कि किस तरह से बहुत बड़ा बदलाव हो रहा है, किस तरह से बहुत बड़े हद तक चीज़ें बदलती नजर आ रही है। तो देखिए मौजूदा समय से पहले मौजूदा समय के हालातों को अगर देखा जाए तो समाजवादी पार्टी जहां सोच विचार कर रही है, वहीं दूसरी तरफ भाजपा ने बड़ा दाव खेलना शुरू कर दिया है। समाज मेरा ऋतिक सवाल ये रहेगा, मुलायम सिंह यादव पर्दे के पीछे रहकर अभी समाजवादी पार्टी को संभाल रहे थे, पार्टी को मजबूत कर रहे थे, लेकिन अब क्या लग रहा है कि समाजवादी पार्टी को akhilesh yadav उतना आगे ले जा पाएंगे या उस हद तक संभाल लेंगे जैसा संभालना चाहिए?
देखिए, akhilesh yadav ने गलतियां पहले भी की और अभी भी गलतियां कर रहे हैं। akhilesh yadav ने उस समय गलती की थी जब कोरोना काल था। akhilesh yadav से कई बार मुलायम सिंह यादव ने कहा था कि आप बाहर जाइए, जनता को संभालिए, लेकिन akhilesh yadav ने विधानसभा चुनाव के पहले कभी कोरोना के टाइम पर वो बाहर नहीं निकले। तो आप ये देखिए उनका उनको उस, उसको उनका नतीजा भी भुगतना पड़ा। अब अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि वो पार्टी को संभाल पाएंगे कि नहीं संभाल पाएंगे, कैसे मजबूत अपने आप को करेंगे मुलायम सिंह यादव के जाने के बाद, तो गलती फिर से वही दोहराए जो उनके होने पर दोहराई थी। आप ये देखिए, शिवपाल चाचा मेदांता हॉस्पिटल से लेकर उनकी अस्थियां विसर्जन तक और तमाम जो क्रियाएं होती हैं अंतिम संस्कार को लेकर उसमें शामिल दिखे। कहीं ना कहीं ये खबरें सामने मीडिया में आ रही थी कि अब जोड़ी बनेगी शिवपाल चाचा की और akhilesh yadav की, लेकिन शिवपाल चाचा प्रसपा की बातें करने लगे। तो akhilesh yadav वही गलती कर रहे हैं कि शिवपाल चाचा या परिवार को जोड़ने का काम नहीं कर रहे हैं, परिवार टूटता चला जा रहा है, झटके पर झटके लगते चले जा रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ा जो चुनौती है, उस चुनौती को सबसे बड़ी चुनौती जो है कि पहले परिवार को एक करना पड़ेगा, पार्टी को एक करना पड़ेगा, प्रतीक यादव को, धर्मेंद्र यादव को, तेज प्रताप यादव को, dimple yadav को, कहीं ना कहीं अपर्णा को भी वापस लाना पड़ेगा। आप ये सोचिए, अपर्णा बड़ा चेहरा है सपा पार्टी के लिए, और शिवपाल चाचा जो है उनसे कहीं ना कहीं मुलाकात करके जो मामला है, जो लड़ाई है उसको सुलझानी पड़ेगी और चाचा भतीजे को मिलकर अब पार्टी का जो है संरक्षण करना पड़ेगा। नहीं तो akhilesh yadav गलतियां पर गलतियां कर रहे हैं। अभी उपचुनाव के रिजल्ट में देखा सुपड़ा साफ हो गया, अब mainpuri पर रामपुर पर चुनाव है, उस पर हो सकता है कि वहां भी सुपड़ा साफ हो जाए। कहीं ना कहीं akhilesh yadav को अपने आप को मजबूत करना है, साथ में पार्टी को मजबूत करने के लिए शिवपाल चाचा के साथ हाथ मिलाना जरूरी है। राहुल।
शिवपाल चाचा के साथ हाथ मिलाना जरूरी है। ऋतिक ने तमाम तरह की जानकारी बताई। अब देखना होगा कि शिवपाल हैं या अखिलेश या फिर dimple किस पर दाव खेलते हैं। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।